Sushant Singh Rajput के जाने के बाद से ही हर तरफ़ उनकी चर्चा हो रही है। लोग उनकी बातों को याद कर रहे हैं, उनके वीडियोस को सोशल मीडिया पर शेयर कर रहे हैं। सुशांत के बारे में ये भी बताया जाता है कि उन्हें साइंस में बड़ी दिलचस्पी थी। तारों को देखना, उन्हें निहारना उन्हें बहुत अच्छा लगता था। घर में टेलीस्कोप लगा रखा था जिससे तारों को निहारा करते थे। साथ ही शनि ग्रह के चारों तरफ़ के चक्कर देखा करते थे। उन्हें चाँद सितारों का इतना शौक था कि चाँद पर आने वाले समय में बसने वाली दुनिया के लिए चाँद पर एक ज़मीन का टुकड़ा भी खरीदा था। सुशांत के Twitter हैंडल की Profile पिक को देखा जाए तो उस पर एक पेंटिंग बनी हुई दिखाई दे रही है जो कि चाँद तारों पर ही बनी हुई है। इस पेंटिंग का नाम स्टारी नाइट है और आपको ये जानकर आश्चर्य होगा कि इस पेंटिंग को बनाने वाला कलाकार महज सैंतीस वर्ष की उम्र में इस दुनिया को अलविदा कह गया था। आज हम आपको उसी कलाकार से जुड़ी कुछ बातें बताते हैं। वो जो पेंटिंग सुशांत ने अपनी Twitter Profile पर लगा रखी है, जिसका नाम स्टारी नाइट है, उसे famous painter Vincent van Gogh ने बनाया था। जनवरी अठारह में जन्मे विंसेंट की कहानी भी थोड़ी अलग है। नीदरलैंड में भरा पूरा परिवार था। वहाँ पर उन्होंने आर्ट डीलर का काम शुरू किया, लेकिन उनका मन नहीं लगा। सामने ये भी आता है कि वो डिप्रेशन का शिकार हो गए और लंदन चले गए। खुद को धर्म में डुबाने की कोशिश की, लेकिन मानसिक स्थिति में कोई बदलाव नहीं आया। इससे उबरने के लिए उन्होंने पेंटिंग बनाना शुरू की। वक्त था अठारह का, जब अपने माता पिता के पास वापस लौटे और कुछ ही सालों में साल अठारह सौ छियासी में फ्रांस चले गए। विंसेंट पेंटिंग तो कमाल की बनाते थे, लेकिन उन्हें कुछ कमाई नहीं हो रही थी। जब विंसेंट और उनके कुछ साथी इस तरह की पेंटिंग बना रहे थे, जिस तरीके को इम्प्रेशनिज्म कहते हैं, तब ये उसका आखिरी दौर चल रहा था। ये एक ऐसा पेंटिंग टाइप है जिसमें छोटे छोटे ब्रश और स्ट्रोक की मदद से रोशनी को दिखाया जाता है। चाँद, तारे, सूरज सब इसी में शामिल है। जैसा कि इस तरह की पेंटिंग का आखिरी वक्त था और विंसेंट और उनके साथी भी इस तरीके से ऊब चुके थे, इसलिए उन्होंने कुछ नया करने की सोची। इसके बाद मोटे मोटे ब्रश और स्ट्रोक्स की मदद से चटक रंगों को कैनवास पर डालना शुरू किया। इस तरह की पेंटिंग्स को पोस्ट इम्प्रेशनिज्म कहा गया। जब विंसेंट ने इस पेंटिंग की विधा को शुरू किया तब तो उन्हें कोई नहीं जानता था, लेकिन उनका नाम तब हुआ जब वो इस दुनिया को अलविदा कह गए। लगातार मानसिक स्थिति से गुजरते हुए विंसेंट ने खुद को शराब में डुबो लिया। उनकी मानसिक स्थिति दिन पर दिन खराब होती जा रही थी। उन्होंने अपने करियर में लगभग 2100 पेंटिंग्स बनाई, लेकिन फिर भी लोग उन्हें पागल समझते थे। किसी ने उनका उत्साहवर्धन नहीं किया और वो नहीं दिया जो वो चाहते थे। और इन्हीं सब चीज़ों से परेशान होकर एक दिन विंसेंट ने खुद को रिवॉल्वर से गोली मार ली। दो दिन तक अस्पताल में ज़िंदगी और मौत का संघर्ष लड़ा, लेकिन आखिरकार इस संघर्ष में मौत ने जीत पा ली और एक नायाब कलाकार इस दुनिया को अलविदा कह गया।
इस बात को देखा गया कि विंसेंट ने तरह तरह की पेंटिंग बनाई है तो लोग उनकी पेंटिंग से काफ़ी इम्प्रेस हुए। आज भी उनकी कई सारी पेंटिंग्स एक म्यूज़ियम जिसका नाम Vincent Van Gogh म्यूज़ियम है, जो एम्स्टर्डम जो एम्स्टर्डम में है, वहाँ रखी हुई है और लोग उनकी पेंटिंग्स को आज भी देखकर बहुत खुश नज़र आते हैं। जब विंसेंट की मौत हो गई और उनकी पेंटिंग्स को लोगों ने देखा, तब वो इतनी पसंद की जाने लगी कि लोग उनकी पेंटिंग्स को खरीदने के लिए बोलियां लगाने लगे। ये उनकी वही पेंटिंग है जिसे Sushant Singh Rajput ने अपने Twitter Profile पर लगाया हुआ है, जिसका नाम स्टारी नाइट है। इस पर एक गाना भी बना हुआ है। अपनी इस पेंटिंग को विंसेंट ने 1819 में बनाया था, जब वो अपने मानसिक स्वास्थ्य के इलाज के लिए एक असाइलम में एडमिट हुए थे और वहाँ खिड़की के बाहर दिख रहे नज़ारे को उन्होंने अपनी पेंटिंग में उकेरा था। नायाब पेंटिंग्स बनाने वाला ये शख्स सैंतीस वर्ष की उम्र में दुनिया को अलविदा कह गया, सिर्फ अपने डिप्रेशन के चलते। और इस शख्स को सफलता भी मिली, पहचान भी मिली तो कब, जब ये दुनिया को अलविदा कह चुका था।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.